पानी गिर रहा है यहाँ से। तब से जगी हूँ, 1 मिनट सो रही हूँ, आधा मिनट सो रही हूँ, उठ जा रही हूँ। देखिए कितनी घनी Barish है। यहाँ पे बनी हरा मूंग दाल की मिक्सचर। यहाँ पे पराठे हो चुके हैं। कपड़ा लगाए क्योंकि पानी चला जाता है नीचे। ये कल वाली कपड़ा फोल्ड करके रखी हूँ। ये हमारा बेली का फूल। इस तरह से डिस्टेंस में डाल दिए तो सूखेंगे अच्छे से, क्योंकि ऑलरेडी ये कढ़ी में जाने के बाद ना और फूल जाती है। अच्छे से कढ़ाएंगे और लास्ट में एक तड़का और देंगे और चावल भी हो जाएगी 2-3 मिनट में। कहते हैं गरम गरम खाना एकदम नहीं खाना चाहिए। Barish तेज हुआ, घना Barish हुआ।
हम्म। नहीं, दिल्ली में Barish बहुत हो रहा है, ठीक ठाक है।
अरे सब जगह Barish हो रहा है। मम्मी लोग वहाँ बताती है रात में तो इतना तेज तेज Barish होता है ना जमशेदपुर घाटशिला में।
हम्म।
<clears throat> बोलती रात भर एकदम झमाझम Barish, बहुत पानी, थोड़ा बहुत Barish नहीं, हल्का फुल्का बहुत ज़्यादा।
घाटशिला में भी।
6:15 हो गया है सुबह का। पानी गिर रहा है यहाँ से। Hello friends, welcome back to my channel. कैसे आप सब? उम्मीद है कैसे हम स्वस्थ और मस्त होंगे। रात भर मुझे बहुत ज़्यादा सर दर्द थी और I think काफ़ी दिनों के बाद सर दर्द इतना ज़्यादा हुआ। और सुबह 3 बजे के लगभग या 2:30 बजे के लगभग उठी होंगी, तब से जगी हूँ। 1 मिनट सो रही हूँ, आधा मिनट सो रही हूँ, उठ जा रही हूँ। और अभी Barish बहुत तेज़ हो रही है, तब से जगी हुई हूँ। अब उठती हूँ, मतलब उठती हूँ क्या, अब अगर Barish कम हो जाएगी तो बेटे के लिए नाश्ता वगैरह बना के टिफ़िन तैयार कर दूँगी और फिर अपना नहा के पूजा पाठ करूँगी। कल की मैं सोमवारी की थी तो अब नहा धोआ के फिर खाना भी खाऊंगी। हो सकता है कि गैस वगैरह बन गई होगी जिसकी वजह से सर वगैरह दर्द कर रही है। तो पहला और आखिरी सोमवारी जो थी, लास्ट सोमवारी, वही की मैं, बीच के नहीं कर पाई क्योंकि तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी बीच में, इस वजह से। और Barish काफ़ी घनी हो रही है बाहर। अगर इतनी ही तेज़ Barish होगी तब तो बेटे को स्कूल नहीं भेजूंगी, अदरवाइज़ नहीं तो भेजूंगी, क्योंकि बस स्टॉप जाते जाते ही वो भीग जाएगा अगर मैं स्कूल भेजूंगी तो। चलिए, अगर स्कूल भेजूंगी तो नाश्ते में क्या बनाती हूँ दिखाऊंगी मैं।
देखिए कितनी घनी Barish है, काफ़ी तेज़ Barish हो रही है। यहाँ पे बनी हरा मूंग दाल की मिक्सचर और इसी से मैं पराठे बना रही हूँ। हस्बैंड दही और Paratha रोटी खा के गए हैं और साथ में बना रही हूँ चाय। फटाफट से बनाती हूँ, उसका नाश्ता करूँगी। बेटा तो नहीं गया है स्कूल आज। यहाँ पे पराठे हो चुके हैं। तभी मैं बनाई थी मूंग दाल भर के पराठे। मूंग दाल मीन्स जो साबुत हरा मूंग होता है ना, उसको सोख करके बनाई थी। कभी रेसिपी शेयर करूँगी और ये बहुत अच्छी बनती है। चाय और अचार ली थी और बेटा आम का कुच्चा लिया था साथ में। तभी मैं छत पर आई हूँ नाश्ता वगैरह करके, और पानी की वजह से अब कपड़ा लगाया क्योंकि पानी चला जाता है नीचे। ये कल वाली कपड़ा फोल्ड करके रखी हूँ, अभी इसमें धुल रहे हैं। अभी बस ड्रेन करके डालूँगी और हो जाएंगे। तो चलिए फटाफट से पहले ड्रेन करती हूँ और डालती हूँ। ये हमारा बेली का फूल। तो कपड़ा वगैरह सब कुछ पसार दी हूँ मैं अच्छे से। अब मैं जा रही हूँ नीचे, थोड़ा रेस्ट करूँगी क्योंकि I think so बज गए हैं 1:20, 1:15 लगभग हो रहे हैं। तो इस तरह से डिस्टेंस में डाल दिए तो सूखेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे बना रही हूँ मैं Kadhi. तो पहले ग्रेवी को कटने के लिए रखी हूँ। ये मीडियम फ्लेम पर कट रही है। यहाँ पे है लो फ्लेम पर ऑयल चढ़ाई हूँ। साथ ही यहाँ पे पकौड़ी के लिए बेसन को घोल बना ली हूँ। अदरक लहसुन का पेस्ट डाली थी, नमक, हल्दी और लाल मिर्ची पाउडर डाली, थोड़ा सा अजवाइन ऐड की हूँ और ये गरम ऑयल 1 टेबलस्पून ऐड की हूँ इसमें मैं। तो चलिए अब मैं बनाती हूँ छोटे छोटे पकौड़े। ज़्यादा बड़े नहीं बनाने हैं क्योंकि मैं ज़्यादा बड़ा नहीं बनाऊंगी, क्योंकि ऑलरेडी ये Kadhi में जाने के बाद ना और फूल जाती है। और इसके बाद फिर मैं चावल चढ़ा दूंगी। आप देख सकते हैं एकदम थोड़ी थोड़ी बैटर डालने के बावजूद ये अच्छी खासी बड़ी हो जा रही है फूल करके, और ख़ुद ही ये राउंड हो जा रही है। तो और भी हमें छोटे डालने हैं इसमें।
यहाँ पे पकौड़ी तल चुकी है और Kadhi यहाँ पर कड़ रही है, सॉरी Kadhi यहाँ पे कड़ रही है। इसमें मैं कसूरी मेथी भी सूखी वाली ऐड की हूँ। अब मैं इसमें ऐड करूँगी नमक, ताकि अब ये गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। ऑलमोस्ट 50 to 20 minutes हो चुके हैं और ज़्यादा नमक ना ऐड करें आप Kadhi में, क्योंकि Kadhi है ना बाद में और गाढ़ी हो जाती है, इस वजह से। अब यहाँ पे मैं पकौड़ियों को भी ऐड कर दूँगी, कुछ पकौड़ियों को रख के। गरम भी है ना, चलिए हाथों से ही डालने की कोशिश करती हूँ, काफ़ी गर्म है ये। हो गई। अब इसे हम अच्छे से कढ़ाएंगे और लास्ट में एक तड़का और देंगे। तड़का के लिए ऑयल गर्म हो रही है, तो यहाँ पर शाही जीरा ली हूँ क्योंकि जीरा साबुत ख़त्म हो गई थी। सौंफ है, सरसों है, मेथी है, अजवाइन है और मंगरेला है और एक सूखी लाल मिर्च है। इसे मैं तोड़ दूंगी वरना ऑयल में उड़ेगी ये। और एक तेज पत्ता है, अदरक लहसुन कटी हुई है, मिर्ची भी कटी हुई है और हींग तड़के में जाएगी और कसूरी मेथी भी दिखाऊंगी। तो चलिए तड़के में पहले इसे डालते हैं और ब्राउन करते हैं। ये पहले ब्राउन हो जाए, फिर अदरक लहसुन मिर्ची जो कटी हुई है उसे हम इसमें ऐड करेंगे। चलिए ये ब्राउन हो चुकी है। यहाँ पर ऐड करेंगे अदरक लहसुन मिर्ची कटी हुई और इसे भी भून कर हम ब्राउन करेंगे पहले। और आज मैं बिना प्याज वाले बना रही हूँ Kadhi, लहसुन तो डाली है बट बिना प्याज वाली बना रही हूँ। यहीं पे साथ में मैं कसूरी मेथी भी ऐड कर रही हूँ, उसे भी हम भून के ब्राउन करेंगे। अभी लहसुन को अभी हम और पकाएंगे ताकि थोड़ा सा ज़्यादा ब्राउन हो जाए। अब इसमें हम ऐड करेंगे हींग। हींग थोड़ा ज़्यादा करके जाती है तभी Kadhi का टेस्ट अच्छा लगता है। अब इसे ब्राउन करने के बाद थोड़ी सी इसमें मैं पानी ऐड करूँगी और फिर इस Kadhi में ऐड कर दूँगी। चलिए ये भून चुकी है तो इसमें मैं पानी ऐड करूँगी। इस तड़के को अब हम Kadhi में ऐड कर देंगे।
इसमें ही पानी डाल के ऐड करूँगी अभी मैं। थोड़ी सी पानी गर्म हो जाए फिर ऐड करूँगी। तो यहाँ पर Kadhi कढ़ रही है अच्छे से, अभी टाइम लगेंगे 20 मिनट्स। यहाँ पर चावल भी मैं चढ़ा दी हूँ बनने के लिए। बस ये गाढ़ी हो जाए ना तो फिर हमारी Kadhi रेडी हो जाएगी। अब हमें इसमें कुछ भी नहीं डालने हैं। यहाँ पे Kadhi हो चुकी है हमारी डन। और ये है कसूरी मेथी। तो चलिए गैस का फ्लेम करते हैं बंद और इसे हम ढक देंगे और चावल भी हो जाएगी 2-3 मिनट में। तो यहाँ मैं 1 घंटे से भी कम समय में Kadhi और चावल बनाई हूँ और पूरे पसीने पसीने हो गए। हस्बैंड आ गए हैं, गए हैं छत पर नहाने के लिए। छत पे मीन्स बाथरूम है ऊपर, नहा के आएंगे। उसके बाद 15-20 मिनट के बाद हम लोग खाना खाएंगे ताकि खाना थोड़ा ठंडा हो जाए। कहते हैं गरम गरम खाना एकदम नहीं खाना चाहिए, हाँ फ्रेश खाएं, ज़्यादा गर्म नहीं खाना चाहिए, चाहे रोटी हो या चावल। तो चलिए खाना सर्व करूँगी तो मैं दिखाऊँगी Kadhi कैसी दिख रही है। अभी वो गाढ़ी हो जाएगी थोड़ी देर में।
तो यहाँ हमारी Kadhi और चावल बन करके रेडी है। तो इस रेसिपी को ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि कैसी लगी। एटलीस्ट एक बार तो बना करके आप ट्राई कीजिए, आप इसके फ़ैन हो जाएंगे। और बहुत Easy Recipe है, बहुत जल्दी बनती है। नेक्स्ट टाइम फिर मैं कभी बिना प्याज लहसुन के शेयर करूँगी आप लोगों के साथ कि Kadhi कैसी बनाई जाती है। तो कैसी लगी video like comment share subscribe कीजिएगा। जो नए बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुँचे। तो thanks for watching this video.